गाइज अजम क्या बनाए एक आईडिया आज बनाए जा रहे हैं छट पर तो सबसे पहले शुरू करते हैं एक बोर्ड से वे वैसे तो बहुत इजी है इसके लिए आपको से कुछ ही सामान चाहिए जैसे एफ और स्राइज की शीट अपर अगर उससे बड़ी भी हो तो भी चलेगी तो यह सा नहीं है कि मैं पर्स्ट सेम ट्राइगा गाए है मैं इसको पहले भी ट्राइग कर चुक हैं तो सबसे पहले इसको फूल्ड कर नहीं है अगर यह सही नहीं हुए आपको इसको इकुल करके ही फूल्ड करना है दूसरा इसले लिया है ताकि साथ चात्म प्रेक्टिस भी होती जाएगी आपको ऐसे ही एक ओर लाइन करनी है अगर आप इसको नहीं भी खीचते हैं तो अभी कोई बात नहीं है तो अगर खीचते हैं तो बहुत अच्छा है ठीक बिल्कुल इसी तरह और इसके बाद इन दोनों हिस्सों को तीम तरह से तरह से मोड़ते हैं अध्यान रहें दोनों रूपल सेम होने चाहिए अगर एक में उच नीच हो गई तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी ऐसा ही दूसरी तरफ करें और याद रहें यह दोनों इकवल होने चाहिए क्योंकि अगर यह दोनों इकवल नहीं होंगे तो बहुत बड़ी दिक्कत आज जाएगी और आपके चीड़ी अच्छे से नहीं बनेगी करें ह्या थाएगी खरोटार नहीं अच्छ प्याद और भाएगी प्याद अगके रिवद्व बड़कर प्राहστburst और फिर अब इसे पीछे के साइड मोड़ें यह आप देख सेके हैं अभी आपका बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही होना चाहिए एक भी उच्छ नीच्छ नहीं होना चाहिए और याद रहें नीचे से बिल्कुल एंड से भी यह बिल्कुल सही रहे फिर इसे पीछे से मोड़ें जैसे कि मैं आपको पहले बताया था और फिर इसको एक दम पका करते हैं ताकि यह जब भी आप बनाएं तो यह मुड़े नहीं और फिर इसी तरह ऐसे इसको दुबारा मोड़ें और याद रहें यह इक्वल होना चाहिए बिल्कुल इसी तरह आपको बिल्कुल ऐसा ही डिखना चाहिए और फिर इसे बीच में से मोर दें और नीचे का हिस्सा आदे में ही होना चाहिए और फिर उसके बाद इन दोनों के बीच में से फोड़ा से पेपर को खोलें और इसकी चोंच बनाएं पर इस थुरत तीखा है तो आपको डिफिकलिटीज आ सकती हैं पर कोई बात नहीं आप से हो जाएगा और फिर उसके बाद आप जैसे यह करेंगे तो हो सकता है कि नोग थोड़ी नीचे चली जाए तो आपको अपने हातों के मदद से इस नोग को उपर लाना है और सबसे पहले आपको इसकी आखें पैंसिल से बनानी है फिलहाल तो मैंने पैंसिल से बनाया लेकिन पहले वाले में मैंने मार्कर से बनाया है मतलब पैंसिल के उपर मार कर लगाया है बट इसमें जिस फुर ट्रायल आपको आप लोगों को दिखाने के लिए मैं सिर्फ पैंसिल का इस्सेमाल कर रही हूं अगर आप चाहें तो बीच में स्थ्व पैसली मात इसे इस फ्रीषट कर लेकिस में करें इसको इस के ऐसे बहुत क्यूट लगेंगी तो आपई देख सकते हैं हमारी स्थीडे कंप्रीट हो चुकी है अगर आप फर्स टैम बना रहे हैं तो ध्यान से देख लीजिए और अगर पहले कभी बना चुके हैं तो बहुत अच्छा होगा कि इससे आपको थोड़ी थोड़ी प्लेक्टियस भी रहेगी चलिए अब चुरू करते हैं हमारा दूसरा टॉपिक क्रिस्मस ट्री हबसे पहले तो आपको पैंसिल से बिल्कुल लाइटर शेड करना है एकदम लाइटर शेड हबसे पहले तो आप किसी तीच के उपर अपने पेपर को रखिए या उसके नीचे कोई से भी नोट बुक के ऐसे कुछ रखकर उसको भी किसी तीच के उपर रखिए और फिर इतना लाइटर शेड कीजिए कि आपको भी ना दिखे आई मीन आप समझ गई होंगे इसी तरह लाइटर शेड करना है और फिर एंड में इसको पैंसिल से पूरा डाक कर देना है इसी तरह और अगर आपको इससे छोटा चाहिए तो आप वह भी बना सकते हैं और याद रहें आपसे पैंसिल कलर यूज करें और वह भी सिर्फ ग्रीन आपको पता है कि सिर्फ ग्रीन कलर का होता है बाकी कलरों का नहीं कि मैंने एक बड़ ट्राय किया था बड़ फिर नहीं अटा कि मेरा मैजिक इस सेंबलाइन कहां चला गया था अब देखिए अब भड़ गया अब इस कलर से इसके नहीं कलर करिए बड़ लाइटर घ्रीन भी होना चाहिए और फिर उपर स्टार काट के चिपकाई है अब स्टार काटिए और उस पर इसी कलर से या फिर एक्विलिक पीन से यल्लो कलर कीजिए वाटर कलर सब नहीं कर सकते हैं कि वाटर कलर इसके लिए सीखनी रहेगा बिल्कुल इसी तरह इसमें कलर भड़ दें और फिसके पाद इसको उपर चिपका दें और फिर अभी तोड़ी ड Beij कोलर इट बार की है आप चाहिए तोजे नहीं है यह बातिर होने चाहिए थोड़े उद्धोर थोड़े अगर्चे बास बश्यक्कोल नहीं यह तो आप उनको मोनिक्थ से पेंट भी कर सकते हैं जैसे कि मैंने किये हैं और इनको चिपका दें इसके उपर थाकि हमारी रेक्रियूटिफ लाइट्स बन जाए यह देखी विल्कुल इसी तरह और नीचे वाले हिस्से में भी जिसकी वज़े से ट्री स्टेक है वाँ पर भी थोड़े बहुत लगा दें